कपड़ा रंगाई और छपाई का बिजनस कैसे शुरू करें डिजिटल इंडिया के युग में लोग नौकरी छोड़कर अपने खुद का बिजनस शुरू करने का प्लान कर रहे हैं अगर आप भी कोई नया बिजनस शुरू करने का प्लान कर रहे हैं तो हम आपको बता रहे ह एक खास बिसनिस की बारे में जिस से आपकी अच्छी कमाई होगी आफिस के लिए तयार होते हुए सूट और टाई लगाना हो या फिर किसी तेवहार में खादी के बने आउटफुट पहनने हो स्कूल ड्रेस, जीन्स, साडी, ट्रडिशनल से लेकर फॉर्मल और क्याजूल वियर टेक्स्टाइल इंडस्ट्री की देन है आज हम आपको बताएंगे कि अगर आप टेक्स्टाइल इंडस्ट्री में अपनी खस्मत आजमाना चाहते हैं और अपना खुद का टेक्स्टाइल बिसनिस शिरू करना चाहते हैं तो आज हम आपके लिए इस बिस्निस से जुड़ी पूरी जानकारी लेकर आए हैं इस वीडियो को अन तक जरूर देखें वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है किन-किन जरूरी मशीन रिकिया आवशकता होगे इसके अतरिक इस वेवसाई में कंटेनर ट्रॉली और हाथों के उपकरण की भी आवशकता होगे कितनी जगा की आवशकता होगे कपड़े के रंगाई और छपाई का बिजनस चोटे लेवल पर शुरू करने के लिए आपको 3000 से 3000 स्कॉयर मीटर की जरूरत होगी जिसमें से प्रोडक्शन एरिया 2000 से 200 स्कॉयर मीटर रॉम मटिरियल के लिए एरिया लगभग 500 स्कॉयर मीटर और केमिकल और कलर रखने के लिए एरिया लगभग 200 स्कॉयर मीटर फाइनल प्रोडक्ट के लिए एरिया लगभग 500 स्कॉयर मीटर चाहिए होगा किसे भी बिजनस को शुरू करने के लिए सरकारी लाइसंस की जरूरत पढ़ती है कपड़े के विवसाई के लिए कुछ जरूरी लाइसंस ये है कपड़े के रंगाई और चपाई के बिजनस को छोटे लेवल पर शुरू करने के लिए आपको 30 स्टाफ की जरूरत होगी कपड़े के नगाई और चपाई के बिजनस में आपको प्लांट और मशीनरी में लगबग 25 से 50 लाइस की जरूरत होगी जिसमें आपकी सभी कॉस्ट शामिल है जैसे मशीन, लेबर, रॉम मटीरियल आदे लाब कितना होगा कपड़े के नगाई और चपाई के बिजनस में आप लगबग 20 प्रतिशत तक मुनाफ़ा कमा सकते हैं अगर आपकी एक महीरे की सेल लगबग 10 लाग की होती है तो उसमें से आपका शुद्ध मुनाफ़ा 20 प्रतिशत लगबग 2 लाग का होता है जो आपके investment और production पर भी निरभर करता है तो आज हमने आपको बताया कपड़ा, रंगाई और चपाई के लिए बेहत फादिमन बिजनस के बारे में तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करें और ऐसे और business ideas के लिए comment करके हमें जरूर बताएं Okay Credit, business okay है